नमस्कार श्रोताओं, मैं हूं मुकेश और आप सुन रहे हैं मेरा ये पहला कार्यक्रम संगीत दर्पण, जो साप्ताहिक कार्यक्रम रहेगा। मैं अपनी पूरी टीम टीचर्स पॉइंट और अपनी ओर से आप सभी का तहे दिल से हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। तो प्यारे श्रोताओं, मेरा ये प्रयास रहेगा कि आज के इस व्यस्त जीवन में, व्यस्त दौर में जो लोग संगीत से जुड़े हैं या जुड़ना चाहते हैं, उन तक मैं पहुंचाता रहूं संगीत के विषय में बारीक से बारीक वो जानकारी, वो नॉलेज जो संगीत सीखने में हमारे लिए सहायक सिद्ध होती है। और यह सभी जानकारियाँ संगीत के पाठ्यक्रम से ली जाएंगी। तो प्यारे श्रोताओं, सबसे पहले एक रोशनी डालते हैं संगीत की परिभाषा पर। आखिर क्या है संगीत? देखिए, गायन, वादन, नृत्य, इन तीन कलाओं के समावेश को संगीत कहा जाता है, संगीत कहते हैं। तो प्यारे श्रोताओं, ये थी संगीत की परिभाषा। कार्यक्रम के अगले पायदान पर हम चर्चा करेंगे संगीत के स्वरों पर। तो आखिर क्या है स्वर, कहाँ से और कैसे निर्माण हुआ स्वरों का, आइए रोशनी डालते हैं स्वर निर्माण पर। प्राकृतिक की सभी ध्वनियों में से 22 उन ध्वनियों को संगीत के लिए चुना गया जो कर्णप्रिय थी, अर्थात कानों को सुनने में मधुर साबित हुई। इन्हीं चुनी गई 22 ध्वनियों को श्रुति का नाम दे दिया गया। 22 श्रुतियों में से मुख्य 12 वो श्रुतियां स्वर कहलाई जो सुनने में ज्यादा मधुर साबित हुई। इन्हीं 12 स्वरों में से मुख्य 7 स्वर शुद्ध स्वर कहलाते हैं। सा, रे, गा, मा, पा, धा, नी। तो यह जो स्वर आप देख रहे हैं, ये 7 स्वर शुद्ध स्वर कहलाते हैं। तो प्यारे श्रोताओं, बाकी के 5 स्वर विकृत स्वर कहलाते हैं। यह स्वर अपनी शुद्ध अवस्था से थोड़े ऊंचे या नीचे स्थान पर पाए जाते हैं। विकृत स्वर रे, गा, धा, नी, मा।
तो प्यारे श्रोताओं, ये थी विकृत स्वरों के बारे में जानकारी। और इन्हीं 5 विकृत स्वरों में से 4 वो स्वर कोमल स्वर कहलाते हैं जो अपनी शुद्ध अवस्था से नीचे की ओर पाए जाते हैं। इन स्वरों की पहचान के लिए स्वरों के नीचे सीधी रेखा खींच दी जाती है। कोमल स्वर रे, गा, धा, नी। इस तरह से इन स्वरों के नीचे हमें सीधी रेखा खींच दी जाती है ताकि स्वरलिपि में हम पहचान सकें कि यह स्वर कोमल स्वर है। और बाकी का बचा हुआ एक स्वर तीव्र स्वर कहलाता है। इसका स्थान अपनी शुद्ध अवस्था से ऊपर की ओर होता है। पहचान के लिए इस स्वर के ऊपर खड़ी रेखा खींच देते हैं। तीव्र स्वर। इस तरह से इस स्वर के ऊपर खड़ी रेखा खींच दी जाती है। और प्यारे श्रोताओं, दो स्वर Achal swar कहलाते हैं, सा और पा। यह स्वर अपना स्थान ऊपर या नीचे कहीं नहीं बदलते, इसलिए इन स्वरों की पहचान के लिए स्वरों के ऊपर या नीचे कोई भी बिंदु, कोई भी रेखा इस्तेमाल नहीं की जाती। Achal swar सा और पा। इन स्वरों की पहचान के लिए स्वर के ऊपर या नीचे कोई भी रेखा नहीं खींची जाती है। तो दोस्तों, यह थी हमारे साप्ताहिक कार्यक्रम की पहली किस्त, पहली पेशकश। अगले हफ्ते इसी समय इसी वक्त फिर से हाजिर होंगे इसी कार्यक्रम के माध्यम से। और एक नेक काम रोजाना अवश्य करें। और संगीत परमात्मा की भक्ति का सबसे सरल साधन है। इसी शुभ संदेश के साथ मुकेश आपसे आज्ञा लेता है। जय हिंद, जय भारत।